हम आपको बताएंगे कि OMR sheet कैसे fill up करें जैसा कि हमारे पास high school UP board का यह OMR sheet है और इसमें आपको क्या भरना है, कैसे भरना है इसमें कौन सी साउधानिया बरतनी है, क्या भरना है, क्या नहीं भरना है इसमें A to chat चोपी जानकारी है, हम आपको step by step देते रहेंगे आप बस वीडियो को में लाश्ट थक बने रहें और वीडियो को वाच करें इसके बाद आपको OMR sheet पर कोई भी वीडियो नहीं देखना पड़ेगा इस वीडियो के देखने के बाद तो इसमें सारा doubt हम clear करने वाला है OMR sheet के related तो यहाँ पर देख सकते हो, यह हमारे पास हाई स्कूल यूपी बोड का जो है OMR sheet है इसको भरने से पहले आपको जब यह OMR sheet मिल जाए इसको fill up करने से पहले आपको पीछे देख लेना है इसमें क्या-क्या instruction दिये गिये हैं क्या-क्या साउधानी आपको दी गई है तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल जाएगा केवल काले या नेले ball point pen से सही गोले को पूर रूप से भरे आपको यहाँ पे काला नेला कोई भी clear का हो वो ball point pen होना चाहिए जैसा कि हमारे पास यह दो pen है यह हमारे इस pen से हम ओमार शीट के जो गोले है उसको fill up करने के लिए रखे है और इस pen से हमें जो कुछ लिखना पड़ेगा उसको हम इस pen से लिखेंगे तो इस तरह से आपको pen ले लेना है यह कुछ heading pen के तरह है थोड़ा सा मोटा चलता है और यह पतला चलता है इस pen से तो आप रूबरू हुए होंगे इस pen को आप जानते होंगे और यह pen अगर नहीं जानते हैं तो आप जाएंगे तो heading pen करके या ओमार शीट फिल up कैसे करना है उस तरह का pen मांगेंगे तो आपको इस तरह का pen मिल जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है कि इसके चोपी पीछे लिखा हुआ इसको ध्यान से पढ़ लेना है और इसके guarding आपको एमार शीट भरना है लेकिन उससे कुछ अलग ही हम इसमें आपको explain करने वाले हैं तो सबसे पहले आपको देखना है कि ये तो हमने पढ़ लिया और प्रतेक प्रश्ण का उत्तर उत्तर पत्रक में दिये गए प्रमांके के सामने संबन्नित गोले को पूड रूप से भर कर दीजिए हर प्रश्ण के चार विकल्प है तो जो OMR sheet में आंसर आपको देना है प्रश्ण पत्र में आपको question के चार आंसर दिये होंगे यानि की चार विकल्प दिये होंगे उसमें आपको छाटना है और उसको भरना है कैसे भरना है हम इसको आपको आगे बताएंगे इसके बाद OMR sheet पर सभी प्रविष्टियां साउधानी पूरोग भरें उसमें cutting, over cutting, writing करापी ना करें तो यहाँ पर आपको OMR sheet भरने के जब आप भरेंगे तो उसमें cutting, cutting नहीं करना है आपको सिर्क गोला ही भरना है ठीक है और यहाँ पर OMR पर वाइटनर का प्रेयोग ना करें अगर आप वाइटनर का प्रेयोग करते हैं तो जब यह आपका OMR sheet चेक होगा उसमें scan करने में problem आती है इसलिए इसको वाइटनर का प्रेयोग नहीं करना है वाइटनर आप जानते ही होंगे एक सफित कलर का आता है उसको जब गलरत होता है तो उसपे चला करके उसको मेटा करके फिर उसको लिखते हैं उसी को वाइटनर करते हैं आई होग आप जानते होंगे वाइटनर के बारे में तो आपको वाइटनर का प्रेयोग OMR sheet पे नहीं करना है निचे लिखाए प्रतेक प्रेट का उत्तर केवल एक ही पूरे गोले में गहरा तथा पूरा निसान लगा कर देजिए जैसा कि पृष्टवन में दर्शाया गया है हम आपको पृष्टवन भी दिखाएंगे उसमें कैसे गोला भरना है वो पूरा बताया गया है और यहाँ पे उत्तर के लिए दिये गए सही गोले को पूर रूप से भरें उत्तर पत्रक में पर अन्य कहीं भी कोई निशान ना लगए आनि कि आपको वेमाशीट पूरा साप सुतरा रखना है जो भी जानकारी है उसमें भरनी है सिर्फ उसी को बरना है कोई कट्पिट नहीं करना है कोई अलग से कुछ नहीं लिखना है वेमाशीट में आपको पूरी सावधानी बरतनी है पूरा साप सफाई का इसमें साप सुतर आपको मिलेगा इससे आपको परशान होने की जरुवत नहीं है तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्ण पर्त्र मार्का सिरीज की अंतरगर प्रश्ण पर्त्र उपर अंकित प्रश्ण पर्त्र संक्या के साथ ब्रैकेट में अंकित उसका मार्का सिरीज जो अंग्रेजी के दो प्रश्टिपत्त त्था ईस्थान अंकित करना होगा तता उससे संबंधित गोलों को बरना होगा अब यह मारका सिरीच क्या है इसके बारे में भी आपको बताएंगे और मारका सिरीच कैसे बरना है वह भी बताएंगे तो इससे भी आपको कोई प्रोब्लम नहीं होने वाली है इसके बाद आता है कच्छ निरिच्छक का यह दाइत होगा कि वह अपने सम्मुखी प्रश्ट पत्र का मारका स्रीष तथा चित्र कला संगीत वादन विशय में प्रश्ट पत्र का भाग एक अतवा भाग दो अंकित करा है जिसे पच्छ आर्थी द्वारा हल किया है अब यहाँ पे जो यह आपका इसमें जो भी कहा किया है इसको भी हम आपको अभी जब ओमार्शीट फिलब करेंगे उसमें आपको डेटेल्स में बताएंगे कि इसमें क्या कहरा है यहाँ पे लिखा है कदिपय प्रश्ट पत्रों में उसके मार्का सीरीज का उलेक नहीं है इस प्रकार के प्रेंट पत्रों की संबंध में OMR उत्तर पत्रक पर प्रश्ण पत्र मारका स्रीज में कुछ भी अंकित नहीं करना है अगर आपके प्रेंट पत्र में मारका स्रीज नहीं लिखा है तो आपको OMR सीट में मारका स्रीज बिल्कुल फिल्प नहीं करना है बिल्कुल इस तरह का या कुछ इस से अलग हो सकता है यह UP Board के विबसाइट से ही डाउनलोड़ेड है यहाँ पर सेम ही आपको वेमार्शीट मिलेगा जिसमें All Lady आपका जीला कोट, केंद्र कोट, अनुक्रमांग और विसा कोट, नाम हिंदी और प्रश्ल पत संक्या यह सब आपको फिलप मिलेगा, हमार शीट का करम संक्या भी मिलेगा यहाँ पे पीछे लिखा हुआ था कि गोले भरने का जो हमारा यह बताए गया था तो यहाँ पे देख सकते हो गोले भरने का सही तरीका और गोले भरने का गलत तरीका बताए गया है तो यहाँ पे यह गलत तरीका है, अगर आपको गोला भरना है, इस तरह से हम आपको यहाँ पे एकजामपल देते रहे हैं बसे आपको पता होगा लेकिन फिर भी जिसको नहीं पता है उसके लिए जो पहली बार दे रहा होगा तो देखिए एक इस तरह का गोला रहेगा जैसा कि आप देख सकते हो इस तरह का गोला रहेगा अगर आप इसको ऐसे कट कर देते हैं तो ये गलत तरीका हो जाता है और कुछ इस तरह का मार्क लगाते हैं तो यह भी गलत तरीका है और इस तरह का गोला है और इस पर टीक लगा देते हैं तो यह भी गलत तरीका है और अगर इस तरह से भरते हैं कुछ भर देते हैं कुछ छोड़ देते हैं गोले मों तो यह भी गलत तरीका है बिल्कुल जो सही त से इस गोले को पूरा फिलेप करना है तो देख सकते हो इस ये बहुत जल्डी से आपका गोला पूरा फिलप हो जाएगा तो इस तरह से आपको URL में साउधानी पूरवक बरना है और इस पर कुछ नहीं करना तो यह तरह से आप गोला को भली अब नेक्स आपको बताते हैं तो यहां पर आपको दिखाते हैं, जब आपको प्रेश्ण पत्र मिल जाएगा, तो यह आपका बिजड़ाइ कोड होगा, और उसके बाद यहापे प्रेशन पत्र संख्या होगा, और यह आपका मार्गा सीरीज है, DA, ठीक है? तो यहां पे हम आपको भर के बताते हैं कि इसको कैसे बरना है तो इसको हम थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं यह जूम ज्यादा है तो इस तरह से हैं आप हम आपको बताते हैं तो इसको आप जूम करके देख लीजेगा यहापर आई यूटो पे ऑपशन होता है क्वाल्टी तो अच्छी क्वाल्टी लगा कर आप देखेंगे तो पूरा दिखेगा यह नहीं तो अगर आप कम लो क्वाल्टी पे रहेगा तो थोड़ा सा ब्लर दिखेगा तो यहां पर के अपको क्या करना है यह आपका wiser code हो गया जैसर में पर दीख रहा है और यह आपका हो गया प्रश्ण पत्रसंक्या और यह आपको ड यह लिखा है कि आपका marka series हो गया तो marka series को कैसे करना है यहां पे देख सकते हो कच्ण से यहां पर पहला तो यहां पर आपको पहला अच्छा D लिखना है, तो इस तो आपको इस तरह का प्रें जो आपका normal pain होगा उसको यूज करना है, और यहां पर A लिखना है, लेकिन जब आप OMR शीट बरेंगे तो आपको मोटे pain का यूज करना है, अब यहाँ पर देखना है कि D कहा है तो यहाँ पर D को आपको देखना है D आपको फुरा फिलब करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं D कहाँ पर है तो देखी यहाँ पर D लिखा हुआ है यहाँ पर आपको D इस तरह से पहले आपको जो गोला साइड साइड में है उसको इस पहले गोला को करना है उसके बाद बीच वाले चीज जो सेक्षन है उसको बरना है तो इस तरह से आपको गोला को फिलब करना है अब यहाँ पर ए लेना है तो यह आपको पहले पर मिल जा रहा है तो ए को आपको पहले जो तो यहां पे आपको यूज करना है थोड़ा सा मोटा होना चाहिए तो इस तरह से आप यह भरेंगे जो है मारका स्रीच उसके बाद यहाँ पे जो आंसर दिया है यहाँ पे हमारे पास फोटो कॉपी है और इसमें कोश्चन नहीं दिये गए है ठीक है बस हम आपको इस तरह से बता रहे थे कि आपको यह उपर का सेक्शन जो है कैसे भरना है तो यहाँ पर दूसरे कोश्चन का हमारा यह है ठीक है तो पहले हम इसको करेंगे और इसको पूरा फिलफ करने के बाद इसमें आएंगे नीचे वाले सेक्शन में और यहाँ पे दूसरे कोश्चन का जो हमारा आंसर है यह है तो इस तरह से आपको फिलफ करना गार आपको कोई भी डाउट रह रह रहा है तो आप अपने जो निरिच्चक हैं कच निरिच्चक जो टीचर रहें कि वहाँ पे लिए इकजाम खॉल में तो वहाँ पे आपको पूछ लेना है और आपको बताएंगे कि कैसे क्या करना है जोकि वह आंसर नहीं बताएंगे लेकिन बागी चीजे वह जो आपको दिक्कत है भ सब्चिक्ट है यहां के देख सकते हैं केवल चीत्रकला एवं संगीत वादन विशा है तो प्रिशन पत्र के जिस भाग को परिच्छार्थी द्वारा हल किया गया है उसको उसके सम्मुख गोले को भरा जाए अन्य विश्यों है तो यहीं कुछ भी अंकित ना करें अगर आप अलेखन वाध या संगीत वादन की सब्जिक्ट लिए है तो भी तो ही आपको इसको टूच करना याने की गोले को भरना है नहीं तो आपको नहीं भरना है या वहीं टीचर देंगे आपके एग्जाम हॉल में उनसे आप पूछ लेंगे तो यह आपको बता देंगे टीक है वज़े आपको जानकारी होने चाहिए कि आप कौन सब सब्जिक्ट लिए हैं उसके तुरू आपको भरना है लेकिन नहीं समझ में आ रहा है तो आपको टीचर से पूछ लेना है और यहाँ पर आपको देखिए पहला अचर मारका सिरीज यहाँ पर दिया है तो जीस तरह से य यहाँ पर भरेंगे तो यहां पर आपको क्यों मारका स्रिश का पहला जार दूसरा यह करना है वहों बाकि सभी ही क्रम संख्या और यहाँ पर ओल्रदी रहेगा यहां पर केंद्र की केंद्र Voastakक के मोहर हो जाएंगे तो यहाँ परिछ्षार्थि के हस्था जरों ब्हा लिडा हुआ है तो यहाँ पे आपको परिपपड़ क कुछ लेना देना नहीं मुच्छ होग करना मिक्राप यह आपको करना है यहाँ पर भी आपको कर देना है और इसलिब्स दार पर कारो Parents और कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो आपका चिनी रिचक से आप पूश सकते हैं ठीक है तो इस तरह से आप हो यमार शीट भरेंगे अगर कोई तो यहाँ पर अगर आपको कोई आउट है कुछ पूछना है तो आप comment box में comment कर सकते हैं और कुछ suggestion देना है तो भी आप यहाँ पर comment box में comment कर सकते हैं So I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्स्क्राइब करेज़ेगा ताकि कोई भी वीडियो कानो डिविकेसान आपसे छोड़ने न अपाए तो चलिए अब हमें लगें नेक्स्टी वीडियो में तब तक के लिए जैए वारत बंदि मात्रम